दोस्तों, आज हम MS WORD में तीन चीज़ें देखेंगे, that is my bold, italic and underline. Bold, italic, underline को देखने से पहले हम कुछ बेसिक चीज़ें देखते हैं, जैसे कि हमें वर्ड्स का नेविगेशन कैसे करना है। कभी भी हम अपने डॉक्यूमेंट पे क्लिक करते हैं तो हमारे पास एक पॉइंटर ऑप्शन आता है, ब्लिंकिंग पॉइंटर, जिससे जहाँ पे भी आप इसको रखते हो तो वहाँ से टाइपिंग स्टार्ट कर सकते हो। सबसे पहले अगर सपोज मैं यहाँ पे अपना पॉइंटर को रखता हूँ, अगर सपोज मुझे आगे की तरफ फॉरवर्ड होना है तो मैं इस फॉरवर्ड एरो का इस्तेमाल करूँगा, जिससे मैं आगे की तरफ फॉरवर्ड हो सकता हूँ। अगर मुझे पीछे की तरफ फॉरवर्ड होना होगा तो मैं बैकवर्ड एरो का इस्तेमाल करूँगा, that is this one. Second चीज़, अगर आपको कभी भी किसी WORD को सिलेक्ट करना हो तो आप शिफ्ट के साथ, सपोज मैं आगे की तरफ बुक को सिलेक्ट करना चाहता हूँ तो मैं इस बुक को ऐसे सिलेक्ट कर सकता हूँ। सिमिलरली अगर आपको आगे इसको छोड़ना है, मीन्स ड्रॉप करना है, तो आप दोबारा से इसको क्लिक कर दोगे तो मीन्स वो ड्रॉप हो जाएगा। अभी हम क्या करते हैं, कुछ वर्ड्स को सिलेक्ट करेंगे एंड उसको BOLD, ITALIC, UNDERLINE में कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले मैं शिफ्ट को प्रेस करता हूं एंड फॉरवर्ड एरो से इस बुक को सिलेक्ट करता हूं एंड यहाँ से मैं BOLD पे क्लिक करता हूं तो ऑटोमेटिकली ये WORD BOLD हो जाएगा। नेक्स्ट जो मैं क्या करता हूँ, एक WORD छोड़ता हूँ यहाँ से, तो मैं नॉर्मली इसको प्रेस करता हूँ, शिफ्ट दबाता हूँ, इसको सिलेक्ट करता हूँ एंड इसको मैं BOLD कर देता हूँ। Similarly I will follow this. अगर आप भी मेरे साथ साथ कर रहे हो तो आप पूरे सेंटेंस को कवर करना। तो बस मैंने पीपल को ऐसे सिलेक्ट किया एंड मैं इसको भी यहाँ से BOLD करता हूँ। I think आपको BOLD के बारे में समझ आया होगा। नेक्स्ट uh, जो हमारे पास है ITALIC, लेकिन ITALIC को देखने से पहले हम एक चीज़ और कवर करते हैं। सपोज मैं बुक से पहले यहाँ पे क्लिक करता हूँ, अब मुझे एक एक WORD को जंप करना है, तो WORD को जंप करने के लिए हम क्या करते हैं, कंट्रोल दबाएंगे एंड सेम अगेन थिंग मैं फॉरवर्ड एरो पे जैसे ही क्लिक करता हूँ तो ये WORD जंप करना स्टार्ट कर देता है। मीन्स WORD जंप से हमारा क्या होता है कि नेविगेशन थोड़ा सा स्ट्रांग हो जाता है। सपोज मैं पीपल के बाद दे को सिलेक्ट करना चाहता हूँ तो पहला प्रोसीजर हमारे पास क्या है, मैं शिफ्ट को प्रेस करने के साथ साथ एक एक कैरेक्टर को मैं यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ। सेकेंड चीज़, अगर मैं पूरे के पूरे WORD को एक साथ सिलेक्ट करना चाहता हूँ तो मुझे कंट्रोल भी दबाना होगा, शिफ्ट भी दबाना होगा and then I will go with forward arrow, तो पूरा पूरा WORD एक साथ सिलेक्ट हो जाएगा। सो मैंने पूरे WORD को सिलेक्ट किया and I pressed this I button, that is my italic, and again I want to jump, तो मैं क्या करता हूँ, कंट्रोल दबाता हूँ एंड फॉरवर्ड एरो को क्लिक करता हूँ तो एक WORD मैंने जंप किया। मुझे सिलेक्शन करना है, शिफ्ट दबाया, WORD सिलेक्ट हो गया and I go with this one. Similarly control for jumping, control plus shift and forward arrow for selection. This is my italic, right. I think आपको चीज़ समझ आ रही है। I will do it just this thing. हमने क्या किया, control for jumping and shift for selection and this is for italic.
एंड द लास्ट थिंग जो हमारे पास यहाँ पे है दैट इज़ हमने BOLD देखा, ITALIC देखा, लास्ट जो हमारे पास है that is my underline. Underline को करने के लिए यहाँ पर सेम प्रोसीजर होगा। सपोज मैं कंट्रोल शिफ्ट के साथ में चलता हूँ, मैंने इसको सिलेक्शन किया तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इसको UNDERLINE पे जैसे क्लिक करता हूँ तो हमारा WORD UNDERLINE हो जाएगा। सिमिलरली मैं एक वर्ड जो जंप करता हूँ, इसको सिलेक्शन करता हूँ, इसको मैं यहाँ से UNDERLINE करता हूँ तो हमारा WORD UNDERLINE हो जाएगा। सपोज मैं UNDERLINE को हटाना चाहता हूँ किसी वर्ड पे से, या BOLD को हटाना चाहता हूँ या ITALIC को हटाना चाहता हूँ, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, सपोज हमारे पास एक दोज वर्ड था, जैसे डू हमारे पास वर्ड है, तो मैं क्या करता हूँ, उसका सिलेक्शन हमारे पास है तो दोबारा से मैं UNDERLINE को अनटिक कर देता हूँ, राइट, मीन्स अनक्लिक कर देता हूँ। या हम क्या कर सकते हैं, सिंपल कंट्रोल प्लस यू दबा सकते हैं, जैसे कि हमारा UNDERLINE का शॉर्टकट है तो वो ऑटोमेटिकली हट जाएगा। कभी आपको UNDERLINE करना होगा तो कंट्रोल के साथ यू दबाएंगे तब भी UNDERLINE हो जाएगा, वापस से दबाएंगे तो वो अन UNDERLINE हो जाएगा। सिमिलरली मैं दोज को सिलेक्ट करता हूँ, सपोज मैंने इसको सिलेक्शन किया, दिस वन दोज, नॉर्मली मैं कंट्रोल शिफ्ट इसे सिलेक्ट कर रहा हूँ, तो दोबारा से मैं कंट्रोल यू दबाता हूँ तो वो भी UNDERLINE से हट जाएगा। सिमिलरली सपोज मैं एक ITALIC को देख लेते हैं, सपोज मैंने ऑलवेज को यहाँ पे सिलेक्शन किया तो मैं ITALIC को हटाने के लिए क्या करना होगा, कंट्रोल प्लस आई, राइट, तो ये भी हट जाएगा। सिमिलरली सपोज पीपल को मुझे करना है तो पीपल को मैंने सिलेक्ट किया, राइट, दिस वन मैंने ऐसे सिलेक्शन किया, that is control plus B, तो BOLD से वो नॉर्मल आ जाएगा। आई थिंक आपको BOLD ITALIC UNDERLINE के बारे में सारी पिक्चर अभी क्लियर है। नेक्स्ट चीज़ जो हम देखते हैं, सिंपल चीज़ें, सपोज मुझे पूरी की पूरी लाइन को सिलेक्ट करना है तो लाइन को सिलेक्शन के लिए हम क्या करते हैं, शिफ्ट एंड आपके कीबोर्ड में कहीं ना कहीं एक बटन होगा दैट इज एंड. एंड का मतलब जो मेरा ये पॉइंटर एरो है, अभी ब्लिंकिंग एरो है, यहाँ से डायरेक्टली एंड पे आ जाएगा। तो मैं शिफ्ट दबाता हूँ और एंड पे जैसे क्लिक करता हूँ तो सिलेक्शन हो जाएगा, राइट। अगर इन एनी केस सपोज आप एंड की तरफ हो, आपको पूरा का पूरा स्टार्टिंग तक सिलेक्ट करना है तो आप शिफ्ट दबाओगे और होम पे जैसे ही क्लिक करते हो तो आपका होम तक पूरा पूरा सिलेक्शन हो जाता है। इसका एक दूसरा भी तरीका है, सपोज आप यहाँ पे हो, आप जैसे ही थोड़ा सा लेफ्ट की तरफ चलते हो तो आपका ये कर्सर चेंज हो जाता है। जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो ऑटोमेटिकली लाइन मेरे पास सिलेक्ट हो जाती है। या सिमिलरली सपोज मुझे पूरा पूरा स्टैंजा को सिलेक्ट करना है तो हम क्या करते हैं, इस क्लिक करके इसको ऐसे नीचे की तरफ ड्रैग करेंगे तो मीन्स ऑटोमेटिकली ही वो हमारे पास सिलेक्शन हो जाएगा।
ऑलराइट गाइस, आई थिंक ये वीडियो आपको समझ आया होगा। अगर फिर भी आपकी कुछ क्वेरीज हैं तो आप कमेंट बॉक्स पे लिख सकते हैं। एंड वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Alright, thank you guys, see you soon.